नमस्कार दोस्तों, मैं Vinay Dubey Mumbai से। आज 4 October है और जैसा मैंने वादा किया था कि आज मैं एहसान फरामोश kafeel khan के लिए वो चीज़ें रखूँगा जो आप जानना चाहते हैं, जो बार-बार आपके मन में सवाल उठता है, आज उन सारे सवालों के जवाब मैं देना चाहता हूँ। यहाँ तक कि उस व्यक्ति के परिवार ने भी मेरा साथ नहीं दिया जब मुझे इन लोगों के सवालों के जवाब देने की ज़रूरत थी। मैंने उस व्यक्ति को एहसान फरामोश क्यों कहा जिसके लिए मैंने दिन रात मेहनत करके कोरोना जैसी महामारी के बावजूद अपने छोटे-छोटे बच्चों को छोड़ के, परिवार को छोड़ के, बुज़ुर्ग माँ-बाप को छोड़ के मैं कोरोना से बिना डरे इलाहाबाद तक आता था, दिल्ली तक जाता था। आखिर इसका कारण क्या है? जब मुझे Dr Kafeel Khan के साथ की ज़रूरत थी, उनके परिवार की तरफ से जो एहसान फरामोशी की गई, आज उसका तथ्य मैं आप लोगों के सामने रखूंगा। आप लोग उस चीज़ों को देखिए, समझिए और अगर आपको उसमें हकीकत नज़र आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं। और एक रिक्वेस्ट है, ये वीडियो अंत तक ज़रूर देखें ताकि बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपके दिमागों में जो सवाल हैं उसके आपको जवाब यहाँ पे मिल जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं उस विवादित मसले का आंतरिक हिस्सा देखने के लिए जो आप लोगों ने आज तक देखा न महसूस किया है। जब Dr Kafeel Khan को मेरी ज़रूरत थी तो पूरा परिवार रोज़ दिन में 4 बार फ़ोन करता था। उसके बावजूद मैंने कभी भी ये अहमियत नहीं दी या मैंने ये नहीं दिखाया कि मैं आपके साथ नहीं हूँ। बहुत सारे आरोप लगे, बहुत सारे आरोपों का जवाब मैं अकेला देता रहा। मैं अपेक्षा करता था कि आपके मुसीबत के क्षण में मैं खड़ा था तो इन जो गलत आरोप लग रहे हैं उसके लिए आप भी आगे आएंगे, लेकिन आपकी तरफ से कोई भी पहल नहीं देखने मिली। आज मैं जो कहने जा रहा हूँ, जो दिखाने जा रहा हूँ, वो आप तमाम भारत की जनता को ये बताना चाहता हूँ कि कितना गिरा हुआ और कितना मतलबी डॉक्टर कफ़ील के परिवार के लोग हैं, डॉक्टर कफ़ील है, ये आप अंदाज़ा लगाइए। 9 जुलाई सन 2020 को रात को 9:30 बजे के आसपास आदिल जी मुझे फ़ोन करते हैं और कहते हैं कि हमें आपकी मदद की ज़रूरत है। ये तब हुआ था जब मैंने 4 दिन पहले डॉक्टर कफ़ील के रिहाई के लिए 1 करोड़ रुपए इनाम देने की घोषणा की थी। तो कहीं ना कहीं आदिल को लगा पैसे वाली पार्टी है, हमें कुछ आसानी या मदद हो पाएगी। इसी की वजह से उन्होंने कॉल किया और मुझे कहा कि कुछ चीज़ें मैनेज करनी है, हमें पैसे की ज़रूरत है। मैंने कहा कि सर मैं ये पैसे कहाँ से ले सकता हूँ, इतने बड़े अमाउंट। उन्होंने इस अमाउंट की बात की कि जो मेरे हैसियत से बाहर की थी। तो उन्होंने आ, मुझे सजेस्ट किया कि विनय अगर हो सकता है तो आप क्राउड फंडिंग करिए, हमें उसकी ज़रूरत है। मैंने उनके कहने के बाद क्राउड फंडिंग की और उसके बाद जैसे ही मामला जनता के बीच में आया तो इन्होंने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया। वो जानते थे कि डॉक्टर कफ़ील के साथ लोगों की भावनाएं जुड़ी हुई हैं, करोड़ों रुपया हो सकता है कि आया होगा और Vinay Dubey अकेला खा रहा है।
उनको अपने भाई की चिंता नहीं थी कि वो जेल में है, उनको चिंता थी कि पैसे कहीं ना कहीं हमारे हाथ से छूट रहे हैं। मैंने बार बार घोषणा की कि आप मुझसे हिसाब ले लीजिए, मैं स्टेटमेंट भेजने को तैयार हूँ, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने अपने लोगों को ये बताने के लिए कि मैं Vinay Dubey से अब कट रहा हूँ, उनसे बात नहीं कर रहा हूँ, उन्होंने एक व्हाट्सअप मैसेज किया कि Vinay Dubey अब आप ये crowdfunding बंद कर दीजिए, हमें ज़रूरत नहीं है। यहाँ तक कि उनकी पत्नी को वीडियो बनाने पे मजबूर किया गया कि आप crowdfunding के लिए मना करिए। लेकिन ये तो बस शुरुआत थी। इनका जो दोगलापन था, इनकी जो मन के अंदर पैसों को लेके लालच था, ये उसकी शुरुआत थी। अचानक से मेरे कॉन्टैक्ट्स बंद हो जाते हैं, लेकिन 15 तारीख को अचानक से मुझे एक नंबर से कॉल आती है जहां पे आदिल जी रहते हैं और कहते हैं विनय जी कुछ कारणों से मैं आपसे मेरे ओरिजिनल नंबर जो कि nine nine eight four double nine double zero और लास्ट का दो डिजिट मैं आपको नहीं बता सकता क्योंकि पर्सनल नंबर है, उस नंबर से संपर्क नहीं कर पाऊँगा, आप मुझसे इस नंबर पे संपर्क करिए। मैंने बार बार उनसे लगातार संपर्क की और 15 जुलाई से लेके आज तक वो उसी नंबर पे मुझसे संपर्क में हैं। मैं आपको ये स्क्रीन पे जो मेरे वीडियो दिख रही है इसमें आप देख सकते हैं कि दिन में दो दो तीन तीन बार उनकी कॉल आती थी।
ये मेरी स्क्रीन की मोबाइल की रिकॉर्डिंग है जिस पे व्हाट्सअप कॉलिंग पे मेरे उनके परिवार की बात होती थी। ये सारे व्हाट्सअप कॉल की रिकॉर्डिंग्स मेरे पास पड़ी हुई हैं। नीचे से जो चार नंबर आप देख रहे हैं ये आदिल जी का ऑफिशियल मोबाइल नंबर है nine nine eight four nine double zero double zero करके जो नंबर्स हैं। इस पर देखिए 9 जुलाई को उन्होंने मुझसे कॉल की थी, इनकमिंग कॉल थी सात मिनट की और 21 मिनट की। उसके बाद से ये सिलसिला चलने लगा। जब ये वीडियो उनके घर पर दिया गया, ज़बरदस्ती उनकी पत्नी से बनाया गया, उसके बाद ये नंबर से कॉलिंग बंद करके एक दूसरे नंबर से कॉलिंग की जाने लगी पंद्रह तारीख के बाद से। इसमें आप देख सकते हैं बहुत बार इनकी कॉल्स हुई हैं जिसमें उन्होंने बाकायदा छः मिनट पंद्रह मिनट तक बात की है और जो भी चीज़ें ये करना चाहते थे मेरे माध्यम से वो सारी चीज़ें इसने इन्होंने कराई है। ये सारी कॉल्स इनकी मिस कॉल्स पड़ी हैं, ये आप देख सकते हैं इनकी मिस कॉल्स हैं। उसके बाद कॉल्स की व्यवस्था देखिए, इनकमिंग कॉल्स हैं, सारी इनकमिंग्स इनकी तरफ से होती थी। ये लगातार मेरे संपर्क में रहे हैं। सत्ताईस जुलाई, तीस जुलाई, इकतीस जुलाई, चार अगस्त, पाँच अगस्त, दस अगस्त, ग्यारह अगस्त, चौदह अगस्त, अठारह अगस्त, तीस अगस्त, चौबीस अगस्त, सत्ताईस अगस्त और यहाँ तक कि जब Dr Kafeel Khan को रिलीज़ कर दिया गया था रात में, उस समय भी उनकी कॉल्स मेरे साथ हुई है। उनकी इनकमिंग आई है तेईस बज के छियालीस मिनट पे। उसके बाद जब ये गए हैं उसके बाद साढ़े बारह बजे जब जयपुर के लिए रवाना हुए उस समय भी मेरी इनकी कॉल्स हुई थी। ये सारी डिटेल्स आप देख सकते हैं। तो ये उनके परिवार का जो एक झूठ है वो दिखाता है कि जिस तरह से उनकी जो कॉल्स हैं यहाँ पे इनकमिंग वो मेरे से संपर्क में नहीं थे, तो ये कॉल्स कौन करता था।
वो कहते थे कि यहाँ पे ये करना है, ये चीज़ें कम हैं। आज जब सारी चीज़ें व्यवस्थित हो गई, डॉक्टर kafeel khan घर पे आ गए हैं, उसके बाद वो भूल चुके हैं कि कोई लड़का उनके लिए मेहनत किया था। पैसों की बात है, लोग कहते हैं कि crowdfunding किया गया, तो मैं मानता हूं मैंने किया है, लेकिन वो काम मैंने आदिल जी के कहने पे किया था। और जब ये सवाल डॉक्टर कफील की पत्नी ने मुझसे पूछा था कि आखिर आपने किसके कहने पे ये फंडिंग की है, तो आपके स्क्रीन पे उनकी चैट का एक स्क्रीनशॉट है, उसमें देखिए मैंने क्या जवाब दिया था। और ये 21 जुलाई की बात है, मैंने उनको पूरी तरह से क्लियर कर दिया था कि आदिल जी के कहने पे मैंने crowdfunding की थी। अब आप कहेंगे कि आपके पास कोई सबूत है तो बताइए। मैं आपको एक ऑडियो कॉल रिकॉर्डिंग सुनाने जा रहा हूं जिसमें आदिल जी के एकदम करीबी मित्र, जिनको इस पूरे मामले की जानकारी थी, वो उन्होंने ही हमें इंट्रोड्यूस कराया था, जिस तरह से हमारी बातें होती थी। आप ज़रा सुनिए कि किस तरह से पैसों के लालच के लिए आदिल ने अपने दोस्त तक को ठुकरा दिया। ये उनकी ऑडियो कॉल ज़रा आप सुनिएगा।
सर नमस्कार।
जी नमस्कार जी नमस्कार, कैसे हैं आप?
बढ़िया सर, बढ़िया।
और कहाँ पर हैं आजकल?
Mumbai सर।
हम्म, और बताएं।
जी। खैरियत है सर, आप कैसे हैं?
हाँ मैं ठीक हूँ। उससे आदिल से बात हुई कुछ फिर?
नहीं।
मैं आदिल को मैंने जो है थोड़ा अच्छा करके डांट दिया था, उस दिन के बाद उसने मेरा कॉल ही उठाना बंद कर दिया।
हम्म।
हाँ तो मुझे जो है अब मेरा कॉल ही नहीं उठा रहा, क्योंकि मैं बोल दिया था उसको कि हम ये तो तुमने मुझसे खुद ने बोला था कि जो है कि दो बजे से बोल देना कि जो है हाँ हमें पैसे की जरूरत है, हैं?
जी। जी।
और मैं उनसे बोला तो उन्होंने ये सब किया और फिर आपने बाद में वीडियो डाल दिया आकर। एक तरफ आप पैसे भी लेना चाह रहे हो और एक तरफ ये भी नहीं दिखाना चाह रहे कि हम हमें हम पैसे नहीं ले रहे, और दूसरे बंदे को जो है उसके जो है छवि पर जो है बट्टा डलवा रहे हो आप।
बराबर। नहीं, इनके जैसे कितने हैं और चले गए सर, कोई बट्टाओं की बात नहीं है। एक ये रहता है ना कि थोड़ा तकलीफ होता है कि यार हम लोग उनके लिए कर रहे हैं और वो अपने साथ ऐसा कर रहे हैं,
हाँ। तकलीफ होता है, बात तो वही है। <laughs> बात वो तकलीफ ही तो होता है। देखिए अब हमें कोई ट्रोल करे, कितने ट्रोल करो जाए, आपको कोई कितना ट्रोल करो जाए, हमें कितना करो जाए, करो जाए, कोई दिक्कत नहीं है।
जबकि खुद कहा हुआ है उन्होंने सारी चीजें। हम्म, हम्म।
लेकिन एक जो अपने अंदर जो तकलीफ होती है ना कि हम हमदर्दी कर रहे थे और लोग उसने हम पे उंगली उठा रहे हैं, सिर्फ किसकी वजह से, उसकी वजह से जिसकी हम मदद।
वही। और जबकि कहा भी उन्होंने था, ऐसा भी तो नहीं है कुछ अलग है।
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल। तो इसीलिए मैं उसको जो है डांट दिया था, तो उसके बाद उसने मेरा कॉल उठाना बंद कर दिया।
सारी।
हाँ चलो अब तो कफील से ही बात होगी।
इस शख्स ने, मैं नाम उजागर नहीं करना चाहूँगा, इस शख्स ने बहुत बड़ा एविडेंस है, बहुत बड़ा सबूत है। मैं अगर भविष्य में ज़रूरत पड़ा तो उस शख्स को ऑन कैमरा ले आऊँगा और आप लोगों को रूबरू कराऊंगा कि देखिए किस तरह से आदिल जी ने अपने एक दोस्त के साथ भी सिर्फ पैसों के लालच में ये चीज़ें की हैं।
सबसे बड़ा सवाल ये उठ रहा था कि जो मुझे ट्रोल किया जा रहा था, चंदाखोर बताया जा रहा था, वो कहने वाले और कोई नहीं, आदिल जी के IT cell के IT जो IT cell के जो दोस्त हैं, उनके जो करीबी दोस्त हैं, जो ट्रोल करते हैं लोगों को, ये उन्हीं के दोस्त हैं। एक स्क्रीनशॉट मैं आपको दिखाना चाहूँगा, इसमें ये ट्विटर पे ये बंदा मुझसे पूछता है कि Vinay Dubey किसके कहने पे पैसे ले रहे हो। मैं आपको एक दूसरी स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ, इसमें देखिए पूरा देश किसानों के साथ खड़ा था, ये बंदा नरेंद्र मोदी के साथ खड़ा था। आप समझ सकते हैं ये बीजेपी के उस फेक आईडी के लोग हैं जिससे मुझे ट्रोल कराया गया, और ये कराने वाले डॉक्टर कफील के परिवार के ही लोग थे। उनको ये लग रहा था कि करोड़ों रुपए मैंने कमाए हैं। तो आज मैं आप लोगों को वास्तविकता दिखाना चाहता हूं कि आखिर क्राउड फंडिंग में कितना पैसा आया। आज तक 9 जुलाई सन 2020 से लेके आज पूरा सितंबर महीने का, मैं 2 सितंबर को उनकी रिहाई हो जाती है, मैं 30 सितंबर तक का हिसाब देने को तैयार हूं। मैंने बार बार वीडियोस बना के उनसे निवेदन किया। मेरी पिछली वीडियो एक 10 दिन पहले की थी कि डॉक्टर kafeel khan जी, आप या आपके भाई कोई भी आके मुझसे ये हिसाब ले लें ताकि मैं अपनी जिम्मेदारी से मुक्त हो जाऊं। मेरे जनता जिन्होंने मुझ पर विश्वास किया था उनको मुझे जवाब देना है, लेकिन उनकी तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई। ये जो मेरे हाथ में आप पूरा पेजेस देख रहे हैं, ये बैंक स्टेटमेंट है। 381 पेज की ये बैंक स्टेटमेंट है 9 जुलाई से लेके अभी तक। इसमें सारे एक एक रुपए के हिसाब हैं जो मैं रखना चाहता हूं आप सभी के लिए। ये पूरा स्टेटमेंट है, आप देख सकते हैं। इसकी कॉपीज़ मैं आपको एक गूगल ड्राइव के ऊपर अपलोड कर रहा हूं, 380 पेजेस पूरा स्टेटमेंट अपलोड कर रहा हूं, और इस वीडियो के मेरे पेज के लिंक में डिस्क्रिप्शन में वो लिंक दे रहा हूं, आप लोग खुद देखिए कि कितना पैसा आया। इस पूरे अकाउंट में तेरह लाख इक्कीस हज़ार दो सौ पैंतीस रुपये जमा हुए, जिसमें से दो सौ इक्यासी लोग, दो सौ इक्यासी लोगों ने एक रुपये की मदद की थी, चार सौ निन्यानवे लोगों ने पचास रुपये की मदद की थी, बारह सौ ग्यारह लोगों ने सौ रुपये डोनेट किए थे, पाँच सौ सड़सठ लोगों ने पाँच सौ रुपये का डोनेशन दिया था, दो सौ अस्सी लोगों ने एक एक हज़ार रुपये भेजे थे, सात लोगों ने दो हज़ार रुपये भेजे थे और सात लोगों ने दस हज़ार रुपये की क्वांटिटी में यह अमाउंट इस अकाउंट में जमा किया गया था, जो एच डी एफ सी का था, अशोक दुबे जी के नाम पे था, और उसका जो यू पी I number था वो nine five nine four three nine four nine four eight था। इस अकाउंट में करीबन डोनेशन से और इस तरह से अलग अलग डोमिनेशन में कुल तेरह लाख इक्कीस हज़ार रुपये जमा हुए थे, जिसमें से अब ये पैसों का खर्चा कहाँ हुआ? अगर डॉक्टर kafeel khan नहीं ले रहे हैं तो मुझे ये हिसाब आप लोगों को देने की जिम्मेदारी बनती है। इस तेरह लाख इक्कीस हज़ार रुपये में से सुप्रीम कोर्ट के लिए आपको याद होगा कि ये लोग बार बार जब भी यहाँ पे आगे तारीख बढ़ाई जाती थी तो ये लोग बार बार भाग के सुप्रीम कोर्ट चले जाते थे, लेकिन वहाँ से इनको भगा दिया जाता था। ये कहा जाता था कि सुप्रीम कोर्ट में वर्कलोड ज़्यादा है, आप इलाहाबाद हाई कोर्ट चले जाइए, वहाँ पे आपको ज़्यादा न्याय मिलेगा और जल्दी न्याय मिलेगा। इस चीज़ को लेके जब मैंने मेरे एक रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस जिनकी मैंने मदद ली इस केस में, उन्होंने मुझे कहा सत्रह या अठारह जुलाई के आसपास कि विनय, डॉक्टर कफील के परिवार को कहे कि एक time bound application supreme court में लगाएं, उसके बाद हम कोशिश करेंगे कि इसे एक टाइम बाउंड आदेश के लिए हम प्रेरित कर सकें, क्योंकि जस्टिस रह चुके हैं और उनको अनुभव रहा है उसके लिए। इसको देखते हुए मैंने आदिल जी को कहा एक एप्लीकेशन की ड्राफ्ट कॉपी आप बनाइए और इसको सुप्रीम कोर्ट में लगाइए। उन्होंने 31 जुलाई के आसपास ये एप्लीकेशन लगाई और 5 तारीख को वो एप्लीकेशन सुनवाई के लिए मंजूर हो जाती है। आप सोचिए, ये लोग बार बार सुप्रीम कोर्ट जाते थे और वहाँ उनकी कोई सुनवाई नहीं होती थी। Vinay Dubey के केस में आने के बाद पहली ही एप्लीकेशन में, पहली ही सुनवाई के अंदर ये मान लिया जाता है और आदेश आ जाता है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट पंद्रह दिनों के अंदर अंदर अपना फैसला देने के लिए बाध्य है। छः तारीख से लेके नौ तारीख तक, छः अगस्त से लेके नौ अगस्त तक मैं दिल्ली में रहा। ये सारी रिटायर्ड चीफ जस्टिस जी की मदद से वहाँ पे जो भी चीज़ें मैं कर सकता था वो मैंने की, जिसका रिजल्ट आप लोगों के सामने रहा कि 11 तारीख को केवल सिंगल सुनवाई में, 11 तारीख की पहली सुनवाई में डॉक्टर kafeel खान के हक में फैसला आ जाता है और supreme court Allahabad high court को आदेशित करती है कि 15 दिन के अंदर अंदर आपको इस मामले को निपटाना है। जहां पे ये लोग बार बार भाग के जाते थे, वहां पे Vinay Dubey अकेला एक बार अटेम्प्ट करने के बाद ही उनको 15 दिन की राहत ले आता है। जो ऑफिशियल फीस मैंने वहां पे खर्चा की थी वो छः लाख सत्तासी हज़ार आठ सौ रुपये थी। इस केस में सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो कंसल्टिंग मैंने रिटायर्ड जस्टिस से ली थी, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस से, उनके लोग, उनके टीमों के लिए जो मैंने फ़ीस भरी है वो छः लाख सत्तासी हज़ार आठ सौ रुपये है, वो सारा चीज़ इसके अंदर है। उसके बाद इलाहाबाद में इनके भाइयों की तरफ से निवेदन था कि एक ऐसा व्यक्ति है जो अगर मान जाए तो डॉक्टर kafeel खान बाहर आ सकता है, एक सरकारी व्यक्ति। हमने कोशिश की, उनसे निवेदन किया और उस लेवल पे लेके आया कि वो व्यक्ति हमारा साथ देने को तैयार हो गया, जिसको लेके बार बार आदिल जी मेहनत करते थे। मैं इनकी छोटे भाई की कॉल की एक रिकॉर्डिंग सुनाना चाहूँगा जिसमें वो बार बार ये कह रहे हैं कि अगर आप इस व्यक्ति को अगर आप थोड़ा सा निवेदन करें, आपकी बात अगर वहाँ सुनवाई हो जाएगी तो शायद डॉक्टर kafeel खान बाहर आ जाएंगे। सुनिएगा ये कॉल रिकॉर्डिंग।
वो नमस्ते।
नमस्कार।
काशिफ बोलो भैया डॉक्टर कफील का भाई।
हाँ सर नमस्कार, बोलिए।
जी भैया क्या हाल चाल है?
बढ़िया बढ़िया सर बढ़िया।
कहाँ है भैया?
Mumbai.
है भैया?
Mumbai आ गया हूँ सर।
तो आपका क्या क्या रहा भैया?
हेलो।
क्या रहा? आप गए थे हम भी थे वो रात में अब बात नहीं हुई मुलाकात नहीं हुई आपसे।
क्या चीज़?
मैं भी इलाहाबाद गया हुआ था।
अच्छा अच्छा, मैंने नंबर मांगा था का इनसे आदिल जी से, बट उन्होंने शेयर नहीं किया।
पंद्रह कुछ तो
तो आप आ रहे हैं बाईस तारीख रहेंगे सर कोर्ट में?
भैया तो हम तारीख तक जी भैया जी भैया जी भैया जी हम इक्कीस को पहुँच जाएँगे भैया।
ठीक है सर, मैं भी तो इक्कीस को ही आ रहा हूँ वैसे।
हमारे वाइफ का हम अच्छा मेरी वाइफ का ससुराल है वहाँ पर।
अच्छा।
नहीं ससुराल कह रहे हैं, ननिहाल मतलब नानी घर है।
अच्छा।
तो घर है वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है वाइफ की मामी रहती है मामी मामा।
जी जी।
तो मैं वहीं रुकता हूँ कोई दिक्कत नहीं है अगर चाहिएगा तो हम लोग मिल आ जाइए और मुलाकात कर लेंगे।
No problem sir, no problem. तो बीस
हाँ भैया बस थोड़ा सा मतलब अदरवाइज़ मत लीजिएगा मेरा कहना है कि लीगल में बात
नहीं नहीं मैं समझ, देखिए भैया कैसा है मालूम है मुझे ऊपर, क्योंकि इंटरनली आप लोग कनेक्टेड हैं केस के अंदर, मुझे तो अभी तक जितनी ऊपर ऊपर मतलब बोलते हैं ना जिस माध्यम से, या फिर इवन आपको बता साहब से ही मेरी बात हुई है इस चीज को लेके, और उन्होंने ही मुझे पेपर वर्क जितना भी था वो दिया था, क्योंकि एज एक फ्रेंड सर्कल में वो भी आते हैं, उनको एक ह्यूमैनिटी के तौर पे भी निवेदन किया कि सर थोड़ा सा इसमें देख लीजिए, बट क्या है उन पे प्रेशर बहुत है,
जी जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी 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 जी।
तो जितना हो सकता था उन्होंने हेल्प किया। अभी भी हम लोग उसी चीज में लगे हुए हैं कि चलो शायद कुछ ऑप्शन निकल जाए।
भैया अगर मैनेज कर लीजिएगा तो मैटर खत्म हो जाएगा।
क्या चीज
तो मैनेज कर लीजिएगा।
सर? मैं आप चार दिन से आपको बता रहा हूँ ओपनली, मैं उन्हीं के साथ लगा हुआ था। मैंने उन्हें हर तरह से कोशिश किया कि शायद चाहे जिस तरह से,
अगर ले दे के भी
भैया मैं आपको बोल रहा हूँ पच्चीस मैंने सामने रखा हुआ था,
अच्छा।
मतलब मैं जिस प्रिपरेशन से हम गए थे ना, बट क्या है उनका एक ही कहना है कि सर क्या है ना, वो डायरेक्ट योगी जी का केस है, इंटरेस्टेड है, वो डायरेक्ट पर्सनल इस पे देख रहे हैं, और एज अ गवर्नमेंट में रहते हुए वो सारी चीजें नहीं कर पाएँगे।
हम्म हम्म हम्म। हम्म
बट उन्होंने जो रास्ते दिए हैं ना, और जो उन्होंने उनकी तरफ से जो गाइडलाइन आई है,
हम्म आप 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 हमको आप हमको भेजिए भैया आप हमको भेजिए। वो मेरा एक और नंबर है।
अभी वो मुझे बीस इक्कीस तारीख को आएगा सर वो।
अच्छा मेरा एक और नंबर है। मेरा ये नंबर टेम्परेरी है।
अच्छा।
मतलब मैं यूज़ करता हूँ फिर बंद कर देता हूँ।
अच्छा अच्छा,
अपना एक नंबर अभी मैं कॉल मार दूँगा आपको नाइन ज़ीरो से आएगा।
मुझे एक मैसेज ड्रॉप कर दीजिएगा भैया, मैं सेव कर लूँगा।
हाँ मैं मैं भी और एक मैसेज देता हूँ। हाँ एक भेज देता हूँ।
ठीक है भैया, ठीक है, ओके।
बाकी भैया बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आइए मुलाकात करते
नहीं नहीं भैया, सब ये सब अपने सब, अगर आज आज काफिल जी के लिए अगर आवाज़ नहीं उठेगी, कल कोई और होगा उनकी जगह सर। एक उदाहरण हमें देना है कि आप गलत नहीं कर सकते देश
बिल्कुल। बिल्कुल भैया बिल्कुल भैया।
में। जी ठीक है sir, yes yes yes.
thank you भैया thank you.
मैंने सारा प्रयत्न किया और आखिर में आके वो सारी चीज़ें मैनेज हो गई। वो व्यक्ति हमें सपोर्ट करने के लिए आ तैयार हो गया, सिर्फ इस आधार पर कि Vinay Dubey और वो जिस माध्यम से उनके पास पहुंचे थे वो उनको ना नहीं कर सकता है। बारह हियरिंग में जिसका रिजल्ट नहीं आ पाया, केवल तीन हियरिंग मेरे सामने मेरे अधिकृत में हुई है। उसके बाद वो सारी चीज़ें आपके सामने हैं कि आज डॉक्टर kafeel khan को जेल से रिहा हुए एक महीना हो गया। लोग मुझ पे आरोप लगाते हैं कि Vinay Dubey केवल घूमने के लिए इलाहाबाद जाता है, केवल घूमने के लिए बनारस जाता है, दिल्ली जाता है। तो मैं ये वीडियो दिखाना चाहता हूँ कि जब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से डॉक्टर कफील के एडवोकेट दिलीप गुप्ता जी के केबिन के अंदर वहाँ से सुनवाई हो रही थी वीडियो कॉन्फ्रेंस की, उस समय जब मैंने ये मोबाइल से रिकॉर्ड किया था, ये सबूत है कि मैं किस तरह से केस में इन्वॉल्व था। जरा ये वीडियो देखिए, सामने जो शख्स काले कोट में बैठ के कैम स्क्रीन के सामने बात कर रहे हैं वो डॉक्टर कफील के सीनियर एडवोकेट हैं।
It is not on your lordship's record, Lord. We have sent it to the bench secretary. The bench secretary said you file it in the registry. We went to the registry. The registry was not taken because the courts are closed. So the counter is not before your lordship.
My lord, we have received the uh, copy of the counter affidavit in the morning hours today.
So when, when you will be ready to argue the uh, petition?
My lord, it may be on Monday, and in the meantime, we will file the rejoinder affidavit to the counter affidavit filed today and served today, my lord, on behalf of the district magistrate respondent and the superintendent district jail Mathura. The two counter affidavits we have been received, my lord,
I
All right, we are fixing the habeas corpus petition for final disposal for hearing on Monday.
on Monday.
Mr. Goyal, are you having any objection for that?
No, my lord, I don't have any. I have not taken any adjournment, your lordship.
All right, then, then Monday at 11 a.m.
My lord.
My lord.
We will hear this habeas corpus petition.
And in the meantime, my lord, we will file the rejoinder affidavit and serve the copy to the learned Ad- Additional Advocate General.
All right.
Lord, my sincere request to my learned senior colleague is that if I can get a copy on uh, Sunday, so that I can prepare my matter on Sunday, if I can uh, get an advance copy of the rejoinder on Sunday.
Of course, of course, my lord, we will serve on Sunday.
All right, thank you. But we will, in our order, we are giving all details on what day, what happened, all as per our order sheets.
My lord, my lord.
Okay, thank you.
You will.
I am grateful, Your Lordship.
ये सारे सबूत हैं। ये मुझे पता था इनके भाइयों की जिस तरह से एक पुराना इतिहास रहा है उसको देखते हुए मुझे पता था कल को ये मुझ पे आरोप लगाएंगे कि विनय तुम कोर्ट के अंदर तक जाते नहीं हो। तो मैं पूछना चाहता हूँ ये वीडियो मेरे पास कैसे है? मैं अगर कोर्ट के अंदर नहीं हूँ तो ये वीडियो मैंने कहाँ से ली है? और ये मैं बताना चाहता हूँ कि ये डॉक्टर कफील या उनके भाई अगर इसे गलत साबित कर देंगे, मैं आजीवन सामाजिक जीवन में मुंह नहीं दिखा सकता हूँ। दूसरा, और जो लोग कहते थे, ख़ास तौर पे डॉक्टर आदिल के परिवार या डॉक्टर कफील के परिवार कहता था कि हमारा कोई संपर्क नहीं है, तो मैं बताना चाहूँगा कि 27 जुलाई को बाकायदा डॉक्टर कफील के छोटे भाई मुझे इलाहाबाद हाई कोर्ट के गेट नंबर तीन बी पे यूपी बत्तीस की इनोवा कार दोपहर के सवा तीन बजे के आसपास से लेके चार बजे के दरमियान हमने गाड़ी के अंदर बैठ के, डॉक्टर कफील के भाई के गाड़ी के अंदर बैठ के हमने पूरी बातें की हैं। और ये आपके स्क्रीन पे जो आप मैसेज देख रहे हैं, ये डॉक्टर कफील के भाई के जो मित्र हैं जसीम, जो इस समय गाड़ी ड्राइव कर रहे थे, ये उनके मैसेज है जिसमें उन्होंने लिखा है कि विनय लोकेशन भेजिए, मैंने अपनी लोकेशन दी है। उसके बाद उनका लास्ट का लाइन पढ़िए, उन्होंने लिखा है it's nights meeting Vinay. तो आप समझ सकते हैं कि ये लोग लगातार मेरे संपर्क में थे और एक बाहरी दुनिया के लिए ये दिखाना चाहते थे कि हमारा Vinay Dubey से कोई वास्ता नहीं है। मैं पूछना चाहता हूँ कि जब सारी चीज़ें हमारी तरफ से की गई तो कहीं ना कहीं जिस तरह से आप लोगों ने एहसान फरामोशी की है मेरे साथ, तो मैं आवाज़ क्यों ना उठाऊं। आप लोगों को जिस तरह के पैसे का भ्रम था कि Vinay Dubey के पास करोड़ों रुपए आए, मुझे एक बात बताएं, कोरोना जैसी महामारी है और उसमें लोग खाने खाने को मोहताज हैं, उस पैसे की डोनेशन कौन देगा? ये जो तेरह लाख इक्कीस हज़ार रुपये जो आए हैं वो पाँच हज़ार के आसपास लोगों ने डोनेशन दी है। वो इस, इस, इसलिए उन्होंने पैसे दिए थे क्योंकि ये विश्वास Vinay Dubey ने कमाया है। और मैं चाहता था आज के डेट में कोई भाई को एक रुपया नहीं देता है, लेकिन ये तेरह लाख इक्कीस हज़ार रुपये केवल Vinay Dubey के नाम पे, उसके काम पे, उसके विश्वास पे आए, जिसमें सुप्रीम कोर्ट की पंद्रह डेट, पंद्रह दिन की डेट लाने के लिए छः लाख सत्तासी हज़ार रुपया खर्चा हुआ। बाकी का जो पैसा था छः लाख तैंतीस हज़ार चार सौ पैंतीस रुपये, वो इलाहाबाद में जो चीज़ें हुई हैं, जो ऑन कैमरा मैं बता नहीं पाऊँगा कि इनके कहने के बाद मैंने पचास हज़ार रुपये सात बार में भेजे हैं, अस्सी हज़ार रुपया एक बार में भेजा है। ये अमाउंट तीन लाख पचास हज़ार रुपया और अस्सी हज़ार रुपया मैंने इनके भाइयों के बोलने पर, इनके परिवार के सदस्यों के बोलने पे उस, उस व्यक्ति को भेजा है जिसके लिए ये केस में उनकी मदद की बहुत ज़रूरत थी।
मैंने तो पूरी अपनी तरफ से ईमानदारी रखी। ये तेरह लाख इक्कीस हज़ार रुपये का स्टेटमेंट मैं आप लोगों के बीच में गूगल ड्राइव के माध्यम से उसकी लिंक आपको शेयर कर रहा हूँ, उस पर जाके देखिए किस किस को ये पैसे गए हैं, क्यों गए हैं। और सबसे बड़ा मुझे चिंता का विषय ये था, जो सात बार पचास हज़ार रुपये ट्रांसफ़र हुए हैं, वो अकाउंट तो अलग-अलग जगह के थे, लेकिन उनके पैसे जो निकाले गए वो गोरखपुर और लखनऊ में निकाले गए। कहीं ना कहीं मेरे अंदर ये शंका पैदा कर रहा था कि इनके बोलने पे मैंने पैसे तो डाले, लेकिन वो पैसे कहीं ना कहीं इन्होंने खुद निकाले, क्योंकि गोरखपुर और लखनऊ ये दोनों भाई रहते हैं। तो ये शंका का विषय था। उसके बावजूद जिस तरह से विरोधी मेरा मजाक उड़ाते थे, मुझ पे सवाल उठाते थे, आखिर आज इतना साल होने, इतना समय होने के बाद भी डॉक्टर kafeel khan मुझसे क्यों नहीं मिले? उसका कारण ये था कि अगर मैं Dr Kafeel Khan से मिल जाता तो ये जो पूरा कत्ता चिट्टा है, पैसे का हिसाब है, और उनके भाई जो नहीं चाहते थे, खास तौर पर के आदिल जी जो नहीं चाहते थे कि ये पैसे की लेन देन या व्यवहार की बात डॉक्टर कफील तक जाए, शायद एकमात्र कारण था जिसकी वजह से ये मुझे उनसे मिलने नहीं दिया गया और एक दूरी बना ली गई। मैंने तो कोई आपसे दुश्मनी नहीं निभाई थी, मैंने आपके हर मुसीबत के क्षण में कोरोना जैसी बीमारी से लड़ते हुए भी मैंने आपका साथ दिया, लेकिन जब विरोधी मेरा मजाक उड़ा रहे थे, मुझसे सवाल उठा रहे थे, उस समय आप लोगों ने मेरा साथ छोड़ा। ये देख के मुझे दुख हुआ। मैं किसी के धन्यवाद का मोहताज नहीं हूँ, मुझे देश के करोड़ों लोगों ने धन्यवाद कहा। मैं एक मंत्री, पूर्व मंत्री का मैं आपको एक वीडियो ऑडियो रिकॉर्डिंग सुनाना चाहता हूं, जिन्होंने डॉक्टर कफील को धन्यवाद न देते हुए मुझे फ़ोन किया। क्यों किया, जरा सुनिएगा।
हेलो।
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 जी Vinay Dubey साहब बोल रहे हैं?
सर नमस्कार।
जी आदाब, मैं पूर्व मंत्री आबिद रजा बोल रहा हूँ।
जी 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 सर नमस्कार नमस्कार, कैसे हैं आप?
बताइए। मैं आपको इलाहाबाद में मिला था।
जी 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 सर, जी सर, जी सर।
भाई आपको बहुत बहुत मुबारकबाद।
शुक्रिया सर, क्या हो गया?
मैंने डॉक्टर कफील साहब को मुबारकबाद न देने के बजाय आपको चुना है।
शुक्रिया शुक्रिया सर।
बहुत अच्छे लोग हैं, जितनी तारीफ करूं आप जैसे लोगों की कम है। अगर आप जैसे लोग हों तो ये हिंदुस्तान और इंसानियत बहुत आगे जाएगी।
शुक्रिया। कोशिश वही है सर अपना।
मैं बुरा आदमी हूँ, हालांकि तारीफ लोगों की कम करता हूँ और मुझे लगता है कि मुझे अगर तारीफ करनी चाहिए तो जानबूझ के मैं तारीफ इसलिए करता हूँ कि अच्छे लोगों की पॉजिटिव एनर्जी और बढ़े और लोगों की काम और आए।
<laughs> जी। जी जी एग्जैक्ट एग्जैक्टली जी जी।
नहीं, बहुत बड़ा काम किया आपने और बहुत अच्छा काम किया और नीयत आपकी अच्छी थी, तो आपको कामयाबी भी मिली।
शुक्रिया सर। जी जी।
कहाँ है आजकल डॉक्टर कफील साहब?
जयपुर हैं सर इस समय।
अच्छा, उनका नंबर अगर कोई हो तो मुझे मैसेज करना, उनको मैं बस रिलैक्स मोड के लिए फोन करूंगा।
जी मैं भेजता हूँ सर।
जी अच्छा, और जब भी आप यूपी आए तो आप मुझे कॉल करेंगे और मुझसे मुलाकात करे बिना नहीं जाएंगे।
जी। एकदम सर, एकदम।
मैं जब बॉम्बे आऊंगा तो आपसे मुलाकात करूंगा।
एकदम सर, एकदम स्वागत है सर।
दिल्ली आते रहते हैं आप?
जी सर, जी।
हाँ, तो दिल्ली मोस्टली हम मैं भी जाता रहता हूँ, तो हम लोग वो कभी आप दिल्ली आए या मैं आऊँ तो हम लोग वहाँ मुलाकात करें।
जी। जरूर सर, जरूर।
अच्छा, ऐसे लोगों से मिलने से अच्छा लगता है।
शुक्रिया, शुक्रिया।
और अगर आप पे डॉक्टर कफील साहब का नंबर हो जिससे बात तो आप मैं अच्छा, बहुत बहुत आपके और आपके साथियों को बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत मुबारकबाद, बधाई।
मैं अभी अभी करवा देता हूँ आपको। जी। शुक्रिया सर, शुक्रिया।
अच्छा विनय भाई, आदाब।
शुक्रिया, शुक्रिया।
आदाब।
धन्यवाद पूरे देश से मुझे मिला, पूरा प्यार मुझे मिला और आज भी लोग मेरे साथ हैं। लेकिन जिस तरह से केवल आदिल जी और उनकी जो परिवार के जो सदस्य हैं, उनके एक क्रिमिनल माइंड की वजह से, एक ख़राब और एक बोल सकते हैं कि गंदी दिमाग की वजह से आज हम जैसे लोग किसी भी व्यक्ति पे विश्वास या उनके लिए आगे आने के पहले अब सौ बार सोचेंगे, क्योंकि जिस तरह से इन्हें परिवार ने हमारे साथ व्यवहार किया है, जिस तरह से इन्होंने हम पे आरोप लगाए और आरोप लगाने वाले भी यही, जबकि सारा चीज़ इनको पता था, सारी चीज़ें ये करते थे और उसके बाद ऐसे दिखाते थे कि हम Vinay Dubey के संपर्क में ही नहीं हैं। मैं नहीं चाहता कि वो अंदरूनी कॉल मैं आपको यहाँ पे अपलोड करूँ, क्योंकि उससे आपका घर टूट जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि ये सारी जो चीज़ें मैंने दिखाई है वो गलत है तो आप साबित कर दीजिए। और मैं खुला चैलेंज देता हूँ डॉक्टर कफील और उनके परिवार, आदिल और उनके तमाम लोगों को, उनके दोस्तों को, अगर औकात होगी, हिम्मत होगी तो आइए मेरे साथ वीडियो पे और देश को बताइए कि आप लोगों ने क्या कांड किया है और Vinay Dubey ने क्या काम किया है। मैं आप तमाम लोगों को चैलेंज देता हूं, अगर इसमें से एक बात भी झूठी अगर निकल गई तो Vinay Dubey ज़िंदगी में आपको मुंह नहीं दिखाएगा। मैं आज इसके लिए थोड़ा सा आहत हूं, क्योंकि जिस तरह से एहसान फरामोशी की है डॉक्टर कफील के परिवार ने, उसको देखते हुए शायद ही आगे से कोई युवा लड़का, कोई सामाजिक कार्यकर्ता इनका साथ देगा। आप लोग पूछते थे ना कि डॉक्टर कफील ने तो कन्हैया कुमार के साथ मंच साझा किया, उमर खालिद के साथ मंच साझा किया, आम आदमी पार्टियों के नेताओं के साथ मंच साझा किया, आखिर वो लोग क्यों नहीं आवाज़ उठा रहे हैं? तो उसका कारण कहीं ना कहीं ये था क्योंकि बीआरडी जैसे मामले में उन्होंने अनुभव हो चुका था ये सारी चीज़ों का, इनके परिवार के बर्ताव का, इनके परिवार के लालचपन का, जिसको देखते हुए एनएसए जैसे मामले में उन्होंने आवाज़ तक नहीं उठाई। और आप किससे अपेक्षा कर रहे हैं? मैंने देखता हूँ बहुत सारे लोग जाके डॉक्टर कफील के पोस्टों पे कमेंट करते हैं कि आप Vinay Dubey से क्यों नहीं मिलते, आपने उनको धन्यवाद क्यों नहीं कहा, क्या दिक्कत है आप बताएं। आखिर ये चुप हैं, उसका कारण ये है कि जब डॉक्टर kafeel खान रिलीज़ होकर आए थे तो इन तीनों भाइयों की और इनकी पारिवारिक मीटिंग हुई थी जयपुर में फार्म हाउस पे, जहां पे कांग्रेस के विधायकों द्वारा उनको रखा गया था।
उस मीटिंग के अंदर सारी चीज़ें डिस्कस की गई कि आपको डॉक्टर कफील को स्वास्थ्य के मामले पे बात करना है, इस पे बात करना है, अपने ऊपर हुए अन्याय के ऊपर बात करना है, लेकिन कभी भी Vinay Dubey के लिए या उनसे संबंधित कोई भी बात नहीं करनी है। मैं आपको बताना चाहूँगा, जब जिस दिन आज 27 या 28 दिन जब आपके घर पे पुलिस के कांस्टेबल आए थे तो उसकी जानकारी मुझे कैसे थी? मैं तो आपके परिवार के संपर्क में नहीं था। मैं पूछना चाहता हूँ उनके परिवार से कि आपको वहाँ पे कॉल करा के वो पुलिस वालों को वापस किसने कराया था, या किसके कहने पे आप लोगों के घर पे पुलिस का वापस जो छापा पड़ना था वो नहीं हुआ था। तो कहीं ना कहीं उसका एहसान आपके ऊपर हमेशा रहेगा कि ये सारी चीज़ें केवल आप लोग ही जानते हैं। और अगर मैं गलत कह रहा हूँ ये सारी चीज़ें तो आप कसम खा लीजिए ऊपर वाले की कि उस दिन आपके घर पे 2 कांस्टेबल नहीं आए थे, जिस दिन घर पे केवल आपके महिलाएं थीं, आपके स्थानिक पुलिस स्टेशन गोरखपुर से। मैं बहुत सारी चीज़ें जानता हूँ, लेकिन उसे आपके सामने नहीं रखना चाहूँगा। रही बात धन्यवाद करने की, तो जिस दिन डॉक्टर kafeel khan जेल से रिहा हुए थे, उनके घर के सबसे बुज़ुर्ग व्यक्ति ने मुझे फ़ोन करके उसी समय धन्यवाद कहा था। उनके आँख से निकले हुए आंसू मेरे लिए बहुत कीमती हैं। मैं नहीं चाहता कि इस एहसान फरामोश डॉक्टर कफील और उसके भाइयों के मुंह से मेरा नाम निकले। अब आज के बाद इस एहसान फरामोश कफील के लिए कभी भी मैं Vinay Dubey कोई भी आवाज़ उठाने से तो दूर की बात है, उनकी शक्ल तक देखना मैं गुजारिश नहीं करूंगा। और एहसान फरामोश इस लेवल का मैं समझ सकता हूं, मैं एक गैर मुस्लिम इंसान हूं, मैं एक हिंदू हूं। अरे आप उस व्यक्ति के नहीं हुए डॉक्टर कफील, मैं आपसे कहना चाहता हूं, आप उस व्यक्ति के नहीं हुए जो आपकी वजह से आज एनएसए जैसी गंभीर धाराओं में जेल के अंदर बंद है। डॉक्टर अयूब जी जो पीस पार्टी के अध्यक्ष रहे हैं, उन्होंने पूरे जिलों में आपके लिए मेहनत की। उत्तर प्रदेश के तमाम डीमों को जाके अपने कार्यकर्ताओं को भेज के उन्होंने मोर्चे निकाले, आंदोलन किए। उसका खामियाजा उस व्यक्ति को मिला कि उसको एनएसए जैसे गंभीर धाराओं में उठा के जेल में डाल दिया गया। लेकिन आपकी तरफ से धन्यवाद तो छोड़िए, उस व्यक्ति की रिहाई के लिए एक शब्द तक नहीं निकला। आप उस व्यक्ति के ना हुए। ओवैसी दिन ओवैसी जी, एमआईएम के पार्टी के अध्यक्ष, जिन्होंने मंचों पे जा जा के ललकारा।
एनएसए लगता है डॉक्टर कफील के ऊपर, डॉक्टर है और एनएसए लग जाता है। मुबारक हो, मुबारक हो, तुम इंसाफ कर रहे हो, तुम इंसाफ कर रहे हो, हम देख रहे हैं, मगर खुदा की कसम हम नहीं भूलेंगे इसको। तुम्हारा इंसाफ, तुम्हारा जुल्म हम नहीं भूलेंगे, हम इसको याद रखेंगे। एक डॉक्टर है तो उसके ऊपर एनएसए, और एक उत्तर प्रदेश का चीफ मिनिस्टर है जो कहता है गोली मारो, बिरयानी मत दो। और एक मिनिस्टर है मोदी की कैबिनेट का जिसका नाम अनुराग ठाकुर है, वो कहता है कि देश के गद्दारों को गोली मारो, उनके ऊपर कुछ नहीं, कोई केस नहीं।
एमआईएम के प्रत्येक कार्यकर्ता ने आपके लिए आवाज़ उठी, सोशल मीडिया पे रात रात बैठ के पूरे देश ने आपके लिए ट्रेंड किया। आप समझते हैं कि आप उस व्यक्ति के नहीं हुए, अपने कौम का है जिस कौम से आप आते हैं, आप उस व्यक्ति के नहीं हुए तो Vinay Dubey का तो सवाल ही नहीं उठता। रही बात आप अपने आप को मुसलमान कहते हैं, मैं क्षमा चाहूँगा, मैं किसी के धर्म के संबंधित मैं कोई आक्षेप नहीं करना चाहता, लेकिन आपको हकीकत जाननी चाहिए। मैं बहुत कम जानकार जानता हूँ, लेकिन किसी ने मुझे कहा था, विनय जी, जो व्यक्ति 40 दिन तक अगर अपने दाढ़ी पे छुरा या उसे कैंची ना चलाए तो उसे दाढ़ी रखना इस इस्लाम का एक नियम है। लेकिन आपने तो उस इस्लाम जिसकी आप दुहाई देते हो, जिसकी आप एक छुप जाते हो एक तरह से कि मैं पीड़ित हूँ, जब आपको अपनी बात रखनी होती है तो आप स्टाइलिश डॉक्टर हो जाते हो, और जब आपको इमोशनल खेलना होता है तो आप मुसलमान हो जाते हो, पीड़ित हो जाते हो। आप इस्लाम में पहले हो या नहीं ये तय कर लो। जब आप उसके नियमों को नहीं मानते तो आप मुसलमान कैसे हो सकते हैं। दूसरा, ये बातें मैं नहीं कह रहा हूँ, ये आप ही के धर्मगुरु कह रहे हैं। जरा क्या कह रहे हैं वो सुनिएगा।
इंसान अकेला कभी आगे नहीं बढ़ता। माँ बाप की तरबियत होती है, उसमें रिश्तेदारों का हाथ होता है, उसमें असातिज़ा का हाथ होता है। कई ऐसे हमदर्द होते हैं जो उस गुर्बत में, उस परेशानी में, उस कमजोरी में हमारा हाथ थामते हैं। याद रखो, एहसान फरामोश नहीं बनना चाहिए। अपने एक एक मोहसिन को याद रखो, उनके लिए दुआएं करो। बंदों का शुक्र अदा नहीं करता वो रब का शुक्र कैसे अदा करेगा? तो हमेशा शुक्रगुजार और मेहरबान रहना चाहिए।
ज़्यादा अब मैं कुछ नहीं कहना चाहूँगा। जो अपने रब का ना हुआ, जो अपने धर्म का ना हुआ, वो Vinay Dubey का कैसा हो सकता है। भगवान आपको हमेशा से स्वस्थ रखे, हमेशा से आपको सुरक्षित रखे, आपके परिवार दिन रात तरक्की करें, आप लोग हमेशा सुख शांति में रहें। बस इतनी सी दुआएं मैं अपनी तरफ से देता हूं और कोशिश करूंगा कि आज के बाद आपका और मेरा आमना सामना ना हो, क्योंकि मैं आपकी झुकी हुई नज़र अपनी आंखों से नहीं देख सकता। आप मेरे लिए एक रोल मॉडल थे। उत्तर प्रदेश में प्रताड़ना से उभर के आया हुआ एक चेहरा थे, मेरे प्रेरणा स्रोत थे, लेकिन आपकी हरकतों की वजह से आज आप और आपका पूरा परिवार मेरी नज़रों के सामने गिर गया है। एक चंद कुछ पैसों की लालच में आप लोग इतना गिर जाओगे और इस तरह की राजनीति करोगे, मैंने कभी अपेक्षा नहीं किया था। जिन करोड़ों लोगों ने आपके लिए दुआएं की, उसको छोड़ के आप सारा का सारा श्रेय कांग्रेस पार्टी को दे देते हैं, जो कि लास्ट के आखिरी 10 दिनों में आए हैं। उनको पता था कि अगले 10 दिनों में ये छूट जाएंगे और आप जाके उनकी गोद में बैठ गए। मैं आपको आगामी राजनीतिक जीवन के लिए शुभकामनाएं देता हूं। भगवान आपको विधायक बनाए, राज्यसभा
लोकसभा में बिताए, क्योंकि आप जैसे लोगों की देश की ज़रूरत है। लेकिन आज आपकी जो वास्तविकता है वो देख के कहीं ना कहीं हर भारतीय अपने आप को सोचता होगा कि उसने किस बेवकूफ़ के लिए अपनी रातों की नींद और अपनी ऊर्जा बर्बाद की है। और आप ही जैसे लोग हैं जिसकी वजह से हम जैसे हिंदू भाई मजाक का कारण बनते हैं। आपके एक बार मिलने से और ये हिसाब लेने से आपका कद छोटा नहीं हो जाता था, लेकिन आज जिस तरह से मुझे मजबूर होकर ये सारी चीज़ें कहनी पड़ रही हैं, तो कहीं ना कहीं उससे कद आपका बहुत बड़ा होगा। और आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। Vinay Dubey आगे भी अपनी मुहिम जारी रखेगा और आईपीएस संजीव भट्ट को आज़ाद कराने के लिए आवाज़ उठाते रहेगा। मैं आप जैसा एहसान फरामोश नहीं हूँ कि उमर खालिद के लिए चुप हो जाऊँ, बाकी जो लोग जेल में बैठे हैं उनके लिए चुप हो जाऊँ, केवल अपनी मार्केटिंग करूँ, ऐसा Vinay Dubey नहीं है। आपको जुर्म हुआ, आप यूएन चले गए, ह्यूमन राइट्स चले गए, लेकिन कभी भी आपके पास के दिल्ली में उमर खालिद जैसा व्यक्ति बंद है उसके लिए आपको आवाज़ नहीं उठी, आपके पास समय नहीं है। लोग मुझे कहते हैं विनय जी वो जेल से आया, उसको समय दीजिए, परिवार में रहना है, उसकी वजह से वो नहीं आ पाया, वो डर रहा है योगी जी से, इसके लिए विनय जी से नहीं मिल पाया। उन तमाम लोगों से कहना चाहूँगा, जो व्यक्ति कांग्रेस के घर के अंदर सुरक्षित बैठा है, वो हर मामले पे विवादित बयान दे रहे हैं, वापस से सोशल मीडिया पे एक्टिव हैं, दिन में दो बार ट्वीट होती है, दिन में दो बार वो सोशल मीडिया पे पोस्ट करते हैं। उनके पास एक छोटा सा ट्वीट करने का समय नहीं है कि उमर खालिद, उनका छोटा भाई भी जेल में है, ये खुद जेल में थे, इनके साथ मारपीट हुई तो वो अन्याय हो गया। खुद का जो दर्द है वो दर्द होता है, लेकिन दूसरे के कितने ही युवा बेटे, कितने ही सामाजिक कार्यकर्ता, कितने ही लोग आज भी जेलों में बंद हैं, लेकिन उसके लिए उनके पास समय नहीं है, क्योंकि उन्हें अपनी खुद की मार्केटिंग करनी है। तो आप करते रहिए, देश आपकी हकीकत देख रहा है। जिस तरह से आपने इस्लाम को आपने एक तरह से धब्बा लगाया, जिस तरह से आप मतलबी होके दूसरे जेलों में बंद होने के बाद जो लोग बंद हैं उनके लिए आप चुप रहे, आईपीएस संजीव भट्ट के लिए आपकी आवाज़ क्यों नहीं निकलती है? क्या वो हिंदू है इसकी वजह से? हमने तो कभी नहीं सोचा कि आप मुस्लिम हैं, हमें नहीं आवाज़ उठानी है। तो कहीं ना कहीं आपका ये छोटा जो दिल है और इतना जो नीचा आपका जो सोच है वो दुनिया को पता चल रहा है। मैं भगवान से धन्यवाद करूंगा, आप आगे बढ़ो, सुख समृद्धि रहो। Vinay Dubey अपनी काम करता रहेगा और आप जैसे लोग भले आप धोखा दो, पीठ में छुरा भोंको, लेकिन Vinay Dubey मदद करना नहीं छोड़ेगा। आप तमाम आप लोग तय करें कि मेरी गलती कहाँ है। मैं जानना चाहता हूँ देश से, कमेंट करें इस video में कि मेरी गलती कहाँ पे है, मैंने ऐसा कौन सा गलत काम कर दिया जिसकी वजह से आज मुझे लोगों के ताने सुनने पड़ रहे हैं। क्या मुझे आगे से किसी भी ऐसे व्यक्ति के लिए आवाज़ नहीं उठानी चाहिए? क्या मुझे कभी भी किसी मुस्लिम भाई के ऊपर विश्वास नहीं करना चाहिए? मैं पूछना चाहता हूँ।
मैं तो तब भी आप लोगों के साथ में था जब सी ए एन आर सी में पूरे देश में कोई भी हिंदू भाई मुस्लिम भाई के बगल में खड़ा होना सोच नहीं सकता था। उस समय Vinay Dubey आपके साथ मंचों पे अपने खून का एक एक कतरा बहाने के लिए पूरे देश भ्रमण किया और आपके अंदर वो विश्वास रखा कि हम जैसे हिंदू भाई आपके साथ हैं। मैं जिस तरह से आप लोगों के साथ रहा हूँ और हमेशा मैं रहूँगा, मुझे किसी वोट की लालच नहीं है, मेरा कोई विधानसभा नहीं है, मुझे कहीं पहुँचना नहीं है, तो मेरे अंदर खोने के लिए कुछ भी नहीं है। बस एक इंसानियत है जो कूट कूट के भरी हुई है, एक ममता मेरे अंदर रहती है कि किसी का नुकसान ना हो, उसी के कारण मैं आप लोगों के बीच आता हूँ, अपनी बात रखता हूँ और आप लोगों भी दिल खोल के मुझे प्यार और मोहब्बत आशीर्वाद देते हैं। बस एक इंसानियत के नाते जुड़े रहें, इसके अलावा Vinay Dubey की और कोई इच्छा नहीं है। मेरा जीवन बेदाग रहा है, मैंने कभी भी किसी को गलत तरीक़ों से नहीं देखा है। बाकी आ-, आपके ऊपर मैं छोड़ता हूँ, आप तय करें कि यहाँ पे गलत कौन है और मेरी गलती क्या है, कृपया मुझे बताएं। मैं आगे भी अपनी काम करता रहूँगा, मुहिम चलाता रहूँगा। आप लोग इसी तरह अपना आशीर्वाद बना के रखें। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।